अगर मैंने फ़लाँ बात बोल दी, अगर मैंने ये जुमला बोल दिया, अगर मैंने गलत लफ्ज़ की अदायगी कर दी, तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे? आज हम Communication टॉपिक पे बात करते हैं। आज हम डेफिनेशन पे भी जाएंगे, इसकी टाइप्स भी सीखेंगे और स्किल्स भी सीखेंगे। मेरा चेहरा एकदम स्टिल है, बिल्कुल इमोशनलेस है। One two three. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। I am Shaista Zehra, your host for the day. आज लाए हैं एक ऐसा topic which is a burning issue, एक ऐसा टॉपिक कि जिसके बारे में हर बंदा फिक्रमंद नज़र आता है। That topic is communication. आज की video में जानेंगे आखिर Communication है क्या, what is the definition of communication. Second thing which we are going to discuss today, वो दूसरी चीज़ जो हम आज डिस्कस करेंगे वो है how many types of communication do we have, कितनी तरह की कम्युनिकेशंस हमारे पास होती हैं। And the third and the last important thing which we are going to discuss, what are the skills of these communication skills. हमारे पास अगर बात की जाए Communication की, तो Communication के वक्त सबसे पहला सवाल जो अपीयर होता है, what is the definition. हम हर चीज़ से पहले एक चीज़ पूछते हैं, क्या ये क्या है। सो, इसी Communication की डेफिनेशन पे आते हैं। What is communication? So communication means to communicate. किसी को अपना आइडिया, अपनी ओपिनियन, अपनी बात कन्वे करना, इस तरीके को, इस प्रोसेस को कहा जाता है Communication. और ये हर बंदा करता नज़र आता है, चाहे वो बोलने और सुनने की सकत रखता हो या ना रखता हो। आपको एक एग्जाम्पल देते हैं, वो बंदे जो बोल नहीं सकते या सुन नहीं सकते, वो भी किसी ना किसी तरीके से by using their body language दूसरों से communicate करते हैं, अपना पैगाम दूसरों को दे सकते हैं। और इसी तरीके को कहा जाता है Communication. सो इसी Communication की हम टाइप्स पे आते हैं। सो अब बात करते हैं how many types of communications do we have. There are two types of communication. The first one is our verbal communication. Verbal communication जो इस वक्त मैं आपसे कर रही हूँ, जो आप दूसरों से करते हो, अपना पैगाम दूसरों तक पहुँचाते हो, अपने नज़रिए से दूसरों को आगाही देते हो। So that opinion delivery, idea delivery और अपनी बात पूरी तरह से समझा देने के अमल को हमने नाम दिया Communication का।
और दूसरा वो टाइप है जिसको हम कहते हैं non verbal communication, जो गूंगे बहरे लोग भी बआसानी करते हैं by using their sign languages. It means एक Communication के लिए ज़रूरी नहीं कि आपका इंग्लिश जानना ज़रूरी हो। There is a misconception. एक यहाँ पे मिसकॉन्सेप्शन ज़रूर होता है और वो ये मिसकॉन्सेप्शन है कि जब तक हमें इंग्लिश नहीं आएगी हम इजीली एक अच्छे और नाइस तरीके से अपनी बात कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे। This is a misconception. आप जो भी ज़बान बोलते हो, सिंधी बोलो, पंजाबी बोलो या आपकी नेटिव लैंग्वेज उर्दू में बात करो, the most important thing is अपनी बात इस तरीके से करो कि सुनने वाला आपको सुनने का मुंतज़िर नज़र आए। और उसी चीज़ को हम आज बयान करेंगे आज के इस प्रोसेस में कि जिसमें हम डिस्कस करेंगे वो कौन से टिप्स हैं, वो कौन सी स्किल्स हैं कि जिनके चलते हुए हम एक अच्छे स्पीकर बन सकते हैं। पर्पस बिल्कुल भी यही नहीं कि आप एक ऑडियंस के सामने स्पीच देने खड़े हो जाओ। The most important thing is कि आप सामने वाले बंदे से बात कर सको, उसकी आंखों में आंखें मिलाकर बात करो, एक कॉन्फिडेंस के साथ बात करो जिसमें आपकी बॉडी फर्म नज़र आए और इसी कॉन्फिडेंस के साथ आप अपने सक्सेस की तरफ इजीली स्टेप बाय स्टेप आगे एक अपनी एक नई मंजिल की तरफ चलते रहते हो। सो, यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपके लिए एक सरप्राइजिंग खबर ये होगी कि हम नॉर्मली किसी से बात करते हुए, किसी से गुफ्तगू करते हुए अपने वर्ड्स बहुत नाप तोल के बोलते हैं। अगर मैंने फ़लाँ बात बोल दी, अगर मैंने ये जुमला बोल दिया, अगर मैंने गलत लफ्ज़ की अदायगी कर दी तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। हम इसी कॉन्फ्लिक्ट में रह जाते हैं, इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स हम में आ जाता है कि हम ऑडियंस फेस नहीं कर सकते, हम अपने कंफर्ट जोन में रहना चाहेंगे। वो बंदा जो मेरे साथ बहुत अच्छा है, क्लोज है, चाहे वो मेरा दोस्त हो, मेरी माँ हो या मेरी बहन हो, लेकिन जब हम अपने इस कंफर्ट जोन से बाहर जाकर देखते हैं तो वहाँ पर हमारे लिए दुनिया ही अलग है। अब हम बात करें अपने टीचर्स के साथ या बात करें किसी स्ट्रेंजर के साथ, हम थोड़ा सा इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाते हैं। मेरी कोई हरकत, मेरा कोई भी अमल सामने वाले को बुरा लग सकता है, वो मेरे बारे में क्या सोचेगा। सो यही वो एक पहली गलती है कि जिसकी वजह से हम इजीली अपनी बात आगे कन्वे नहीं कर पाते। और इसी मौके पर एक ऐसी सरप्राइजिंग खबर आपको बताऊंगी कि जहां हम लफ्ज़ों को नापते तोलते रह जाते हैं, वहीं पर अगर मैं बात करूं एक रेशो की, so according to normal सर्वे, उस सर्वे के हिसाब से 55% जो हम बात करते हैं 100% में से 55% आपकी बॉडी लैंग्वेज है, आपका चेहरा है, आप किस तरह से अपने एक्सप्रेशंस देते हो, खुशी का इजहार कैसे करते हो, गमी का इजहार कैसे करते हो, एक्साइटेड हो जाते हो तो आप उसका इजहार कैसे करते हो, साथ ही साथ आपके जेस्चर्स एंड पॉस्चर्स। सो 55% तो आपके यही अमल आ गए, जिसमें अभी तक हमने बोला कुछ भी नहीं है। अभी तक हम बात कर रहे हैं non verbal communication की। अब बात करें 38% है आपका वॉइस टोन। आप किससे बात कर रहे हो? अगर गुस्से में बात कर रहे हो तो आपका वॉइस टोन कैसा है, अगर आप किसी से नरमी से बात कर रहे हो तो आपका वॉइस टोन कैसा है, शॉकिंग खबर है तो आपका वॉइस टोन कैसा है, किसी बच्चे से बात करते हो तो आपकी बात करने का अंदाज ही बदल जाता है। सो ये आवाज़ का उतार चढ़ाव जो है ये आपकी कॉन्वर्सेशन में 38% का रेशो रखता है। इसी के साथ हम बात करें तो बाकी बचे सिर्फ 7% हमारे पास। तो ये है हमारी verbal communication के जहाँ पर हम उन लफ्ज़ों का इंतखाब करते हैं कि जिन लफ्ज़ों की वजह से दुनिया हमारी फ़ैन बन जाए। अभी डिस्कस किया था कि लोग समझते हैं कि अगर मुझे इंग्लिश आती है तभी मैं ऑडियंस का सामना कर सकती हूँ, लेकिन बिल्कुल ज़रूरी नहीं कि इसके लिए मुझे इंग्लिश का जानना ज़रूरी हो। मैं एक उर्दू स्पीकर के तौर पे भी सामने आ सकती हूँ। मेरी नेटिव लैंग्वेज, मेरी मदर टंग है उर्दू, जिसको मैं अपने लिए एक communication का टूल बनाती हूँ। मैं आम लोगों से बात करती हूँ। उसके लिए आपके पास स्किल नंबर वन है कि जिन चीज़ों को हमें अवॉइड करना है। जब भी हम किसी से बात करते हैं तो हमारे हाथ में जो भी पेन या जो भी क्लिप वगैरह होता है हम उसको टैप करना शुरू कर देते हैं, जिससे सामने वाला फ़ौरन इस बात तक पहुंच जाता है, इस बात को भांप लेता है कि आप कंफ्यूज हो। साथ ही साथ कंफ्यूजन एक और तरीके से भी सामने आती है। हाथ में चाहे कोई बुक हो, चाहे हो न्यूज़पेपर, हम उसको तोड़ना मरोड़ना शुरू कर देते हैं। और अगर आप एक लड़की हो तो आप दुपट्टे का कोना घुमाना शुरू कर देते हो। It means कि आप वहाँ पर हो रहे हो कंफ्यूज और आप उस सिचुएशन का सामना नहीं कर पा रहे हो just because of the lack of skills of communication. यहीं पर इन सब चीज़ों के साथ एक और मज़ीद चीज़ आपको बताती चलूँ communication बेहतर बनाने के लिए। The very first thing is, जहाँ पर आपको लगे कि आप किसी का सामना करने जा रहे हो and you are going to lose temper on you, आप अपना कंट्रोल अपने आप पे नहीं रख पा रहे हो, so just count till three, one two three. और ये थ्री तक की काउंटिंग आपको एक कमांड दे रही है कि आप खुद पर कंट्रोल करो। सेल्फ कंट्रोलिंग आप में आती है। अब सेल्फ कंट्रोलिंग आती है, Take a deep breath and then face the audience, चाहे फिर आपके सामने ऑडियंस कोई भी क्यों ना हो। अच्छे अच्छे स्पीकर्स आपके पास मौजूद हैं यूट्यूब पर। ज़रूरी नहीं यूट्यूब पर जाओ, आपके डेली लाइफ में ऐसे बहुत से लोग होंगे जिनको आप सुनना पसंद करते हो। आप चाहते हो वो बोलते रहें बोलते रहें और आप बैठ के सिर्फ उनको सुनते रहें। यहीं पर अगर हम बात करें तो आप भी उस जगह पर खड़े हो सकते हो कि जहां आप बोलते जाओ बोलते जाओ बोलते जाओ और दुनिया आपको सुनने की मुंतज़िर नज़र आए। इसके लिए हमें करना क्या है? सबसे पहले एक बहुत बड़ी गलती जो हम सब करते हैं, इंग्लिश बोलते वक्त हम ऐसे भारी भारी अल्फाज लेकर आते हैं, डिक्शनरी देखते हैं, डिफ़िकल्ट वर्ड फाइंड आउट करते हैं और दूसरों पर अपना अच्छा इंप्रेशन, एक भारी इमेज बनाने के लिए उसको हम अपने ज़्यादातर जुमलों में डालने की कोशिश करते हैं और सोचते हैं कि सामने वाला समझे वाह क्या प्रोफाउंड लैंग्वेज है, क्या कमांड है लैंग्वेज पर। But the thing is that बात उस तरीके से करो कि हर आम और ख़ास आपकी बात समझ पाए और साथ ही साथ the most important thing is your facial expression. अगर मैं आपके सामने बात करूं, आज हम Communication टॉपिक पे बात करते हैं, आज हम डेफिनेशन पे भी जाएंगे, इसकी टाइप्स भी सीखेंगे और स्किल्स भी सीखेंगे। मेरा चेहरा एकदम स्टिल है, बिल्कुल इमोशंस इमोशनलेस है। It means मेरी वीडियो ज़्यादा व्यूअर्स नहीं देखेंगे और साथ ही साथ ये फेस आपका बहुत सारे एक्सप्रेशंस को एक्सप्रेस करने के लिए ही बना है। So use it. आपका वॉइस टोन, अगर आप सेम टोन के साथ अपना गुस्सा भी एक्सप्रेस करना चाहो तो आप गुस्से वाले टोन में कभी प्यार मोहब्बत वाली बातें नहीं करोगे। आप एक बच्चे पे प्यार आ रहा है आपको और आप उसे गुस्से से बोल दोगे तो वो रोना शुरू कर देगा। एक बच्चा तक जानता है कि उसके लिए कौन सा वॉइस टोन बेस्ट है। सेम लाइक that, father से बात करते हुए, वालिदैन से बात करते हैं, वॉइस टोन अलग होता है। अपने दोस्तों में होते हैं तो वॉइस टोन अलग होता है और साथ ही में अपने कज़न्स के साथ आ जाते हैं तो हमारा वॉइस टोन एकदम अलग हो जाता है और साथ ही साथ हमारे जेस्चर्स एंड पॉस्चर्स बदल जाते हैं। अब जेस्चर्स और पॉस्चर्स क्या हैं? बात करते वक्त हमारा बॉडी लैंग्वेज है, हम स्टिल रहकर बात नहीं कर सकते। अब हम किसी से भी बात करेंगे, हम हैंड फोल्ड करके बात नहीं कर सकते, हम अपने हैंड्स बैक पे भी फोल्ड नहीं कर सकते। क्यों? Because आपका बॉडी लैंग्वेज बहुत मेन किरदार अदा करता है आपके बोलने में। अब ये वो स्किल है आपका बॉडी जेस्चर एंड पॉस्चर्स के जो सिखाने से नहीं आता। आप इसके लिए किसी भी teacher के पास नहीं जाओगे, आपको ये डेवलप करना है खुद अपनी ज़ात के अंदर। सो, इस डेवलपमेंट के लिए हमें तमाम इंपॉर्टेंट और इन छोटी छोटी टिप्स को लेके आगे बढ़ते रहना है। सो, अब बात कर रहे हैं हम उस स्माइल की कि जब एक स्माइली फेस आपको नज़र आता है तो आप जितने भी बुरे मूड के साथ गुजर रहे हो वो एक स्माइल आपका दिन बदलने के लिए काफ़ी होती है।
मुझे याद आ रहा है एक नॉवल जो फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर का था कि जिसमें एक बच्ची की स्माइल ने एक मरते हुए आदमी का भरम रख लिया था, उसको ज़िंदगी गुजारने के लिए मजबूर कर दिया था। नाम miss twenty minutes with Mrs Auchentubb, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। सो, यहाँ पर हम बात करते चलें, आप एक स्माइली फेस के साथ आओ ताकि आप ज़िंदा दिली के साथ फ्रेंडली और लाइवली कॉन्वर्सेशन कर सको, कॉन्वर्सेशन कर सको, Communication कर सको, अपना मैसेज, अपनी बात दूसरे तक डिलीवर कर सको। सो ये है वो स्टेप्स, क्योंकि एक बच्चा जब पैदा होता है तो उसको कोई लिखना, बोलना, पढ़ना नहीं सिखाता, लेकिन वो तब भी Communication करता है। कैसे करता है? वो रोता है ताकि अपनी बात कम्युनिकेट करे कि मुझे कुछ चाहिए। ये उसका बताना कि उसको कुछ चाहिए is a way of communication. हम हमेशा इसी एक भरम में रहते हैं, हम अच्छी Communication नहीं कर सकते क्योंकि हमें इंग्लिश नहीं आती। जब भी हम बात करते हैं Communication की, मेरी एक स्टूडेंट मेरे पास आई और उसने मुझसे ये बात पूछी जिसकी वजह से मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान हुई कि हम अपने ऊपर लैंग्वेजेस को हावी कर देते हैं। इंग्लिश इज़ अ लैंग्वेज, मगर communication is in is a skill. आपके पास इंग्लिश एक लैंग्वेज है जिसको आप सीखते हो, लेकिन ये स्किल्स हैं जिनको आप करते हो डेवलप, और ये डेवलपमेंट होती है आपके अपने एफर्ट्स के थ्रू। मेरे बोलने से आप में ये सारे डेवलपमेंट्स नहीं आ जाएंगी, आप ये सारे स्किल्स नहीं डेवलप करोगे until and unless you are not going to try it. यहाँ पर अब हम बात करते चलें, the most important thing is आपका बॉडी जेस्चर। अब मैं हाथ पाँव कैसे चलाऊं, इट डजेंट मीन कि I ask you to start dancing on each and every word. आपको अपने हैंड मूवमेंट्स अपने वर्ड्स के साथ सिंक करने होते हैं, and again it is an art which you are going to learn by yourself. How I started acting uh, or how I started giving gestures and postures, why I when I started my teaching, my teacher was there who asked me to practice in front of a mirror. शीशे को देखकर प्रैक्टिस करो कि तुम जो बोल रही हो, तुम जो एक्ट कर रही हो, वो तुम्हें खुद नजर आए। Once when I tried it, जब मैंने ट्राई किया, I started to laugh at myself. मैं कैसे हाथ चला रही हूँ, मैं कैसे मुंह बनाकर बोल रही हूँ। But the thing is that gradually that brought a big change in myself. खुद में एक ऐसी तब्दीली महसूस की कि हाँ, ये वो छोटी छोटी टिप्स हैं कि जिन पे अगर मैं काम करूँ, पॉलिश करूँ, तो यहाँ पर मैं अपनी इन स्किल्स को मज़ीद अच्छे से डेवलप कर सकती हूँ।
स्किल्स हैं, इसकी डेवलपमेंट के लिए एफर्ट्स आपको खुद करनी है। सो, यहीं पर करेंगे अपनी आज की video को वाइंड अप। उम्मीद करेंगे कि इन तमाम टिप्स को करोगे आप फॉलो और साथ ही साथ करोगे अपनी Communication skills को मज़ीद स्ट्रॉन्ग। यहीं करते हैं अपनी आज की video को क्लोज अप, वाइंड अप। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।